Hello friends, welcome to the channel Electrical and Automation दोस्तों आज आपके लिए मैं बहुती बैसिन वीडियो लेके आगया हूँ आज इस वीडियो में हम आपको ड्राइंग की हेल्फ से आज ये बताने वाले हैं कि DI की जो वाइरिंग होती है वो DCS पैनल में कैसी होती है अगर ये वीडियो आपने लास तक देख लिया तो मेरी गारंटी कि आज आप DI की इस टाइप की वाइरिंग को कभी नहीं बूलेंगे और कहीं पर देखेंगे तो बहुत आसानी से जान जाएंगे कि इस DI वाले वीडियो पे क्या है तो जैसा कि दोस्तों हमने यहां पे क्या किया हुआ है बोर्ड पे हमने एक वाइरिंग डाइग्राम बना रखा है जिसमें आपको नीचे दिखेंगे तो ये एक IO कैबिनेट है उसके बाद दूसरी आपको मार्श्लिंग चैबिनेट है और मार्श्लिंग कैबिनेट के बाद जो है वो फील्ड साइड है जो आपको लास्ट में दिख रही होगी तो इसमें आज हम आपको वाइडिंग बताएंगे कि कैसे जो पहला हमारा है ये AI कार्ड है तो DI card से जो है हमारा command जाता है दोस्तों सबसे पहले वीडियो में और डिस्क्राइब करने से पहले मेरी हर बार रिक्वेस्ट अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो इस चैनल को subscribe करना ना भूलेगा अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो और लोगसा शेयर करिएगा तो चलिए शुरू करते दोस्तों यहां पे हमारा DI card है DI card को आपको on करने के लिए यहां पे supply चाहिए होगी वो भी DC supply चाहिए होगी तो हमने DC supply का connection दे दिया है इसका मतलब मेरा card यहां पे ready हो चुका है अब हमको करना क्या है कि हमारे field को DI चाहिए होता DI क्या मतलब digital input मतलब हमको field इससे पता चले कि कोई चीज off हो गई है या कोई चीज हमने close कर दी है मतलब limit switch वेगरा की जो wiring होती है वो DI में आती है या run feedback कोई चीज चल गई है वो भी हमेंसा DI में आता है तो वो कैसे आता है सबसे पहले हम चलते है field की तरब तो field में दोस्तो होता क्या है हम according to situation हम contact देते है generally हम लोग no contact देते हैं यानि field में समय normally वो open रहेगा अगर suppose करिए मेरा यहां पे यह वाला contact जो है वो मेरी VFD के drive में लगा हुआ है और VFD के drive के run feedback में यानि अगर वो चलेगा तो यह no जो है वो दोस्तो nc हो जाएगा तो suppose करिए मेरी drive चल चुकी है और यह no जो है वो nc हो चुका यानि यह जो चीज है यह जुड जाएगी तो जैसे यह जुड जाएगी तो इसके पास तक कार्ड के पास तक यह signal कैसे पहुचेगा अब हम वापस कार्ड यह तरब से देखते है तो आपको यह समझ में आगा कि अनो हमारा contact हो गया जो field में हो गया जो की nc होना है अब nc के बाद यहां तक कैसे आएगा वो आपको river side से समझेंगे तो भी समझ में आ जाएगा चलिए उल्टी side कहीं से भी समझ लीजिए जो दो तरब से आसान है तो होता है क्या दोस्तों यहां पर हमने यह हमारा जो है वो DCS panel की reinforcement cabinet में TV रहती है तो हमस्ते TV में दो हमारे टर्मिनेल हैं एक टर्मिनल में हम दोस्तों क्या करते है चौर्विस वोल्ट DC प्रोवाइड करते है यानी यह सब स्बोस करें यह एक chanel है यह एक chanel है तो एक chanel के दो अगर आपके टर्मिनल है जैसा कि होता भी है डी आई में एक चैनल में दो टर्मिनल हम बनाते हैं और एक में हमने कहा किया 24 वोल्ट DC दे दिया तो जब 24 वोल्ट DC यहाँ पर NO पर पहुँच जाता है और जब यह NC होता है तो गूम के 2 नंबर पर आ जाए गया यानि इस चैनल के जो दूसरा टर्मिनल है उस पर 2 पर आ चुका है अब यह सिगनल जब 2 पर आएगा तो यह वारिंग हमारी कहां पर गई दोस्तों यह हमारी गई है इस कैबिनेट की रिले में यह दोस्तों क्या बना हुआ यह रिले बना हुआ है रिले में दोस्तों क्या है ये है रिले और ये है इसके contact तो जेकी जोस्तों 24 वोल्ड वहाँ पे contact घूमा 24 वोल्ड यहां घूमके आई और ये रिले पे आई जैसे ही दोस्तों 24 वोल्ड रिले पे आईगी तो रिले क्या हो जाएगी energized हो जाएगी, जानते हैं यह आप relay का action क्या होता है, relay को जैसे supply मिलती, relay energized हो जाती है और जैसे यह energized होगी दोस्तों तो यहां हर relay में क्या होता है दोस्तों एक common होता है, एक आपका NC होता है और एक आपका NO होता है, तो दो number नमबर वाला है, वो NO से NC बन जाएगा, यानि यह contact जो उपर वाला है, यह इस से connect हो जाएगा तो जैसे यह इस से connect हो जाएगा तो A2 से signal A2 से, यानि 1 पे हमने क्या सॉरी, माफ करिए, मैंने थोड़ा सा आपको थोड़ा सा उल्टा बता रिया, एक number हमारा NC बना हुआ था, दो number हमारा common था, क्योंकि supply किसमें आ रही है दोस्तो जैसे कि मिस से भूल हो गई, वैसे आगर आपको कभी confusion ना हो, आप हमेशे याद रखिएगा, common पे हम supply देते तो मैंने उपर देखा निदा, 24 वो जो power supply है, वो मेरी दो number प्यारी है, इसका मतलब दो number हमारा common है, एक number हमारा NC है, तीन number हमारा NO है, तो जैसे ही मेरी relay energized होगी, तो ये दो number का contact उठके, तीन number प्याजाएगा, ये मेरी 24 वोल्ड हूम के दो number से तीन number में आ जाएगी, और ये तीन number के 24 वोल्ड मेरे power supply के इस channel, सोरी, power supply के रहा हूँ, ये हमारे DI card के इस channel पे आ जाएगी, तो ये channel को पता चल जाएगा कि हाँ भी है, यहाँ पे field पे contact लग गया है, तो ये था इस तरीके से हम क्या करते हैं, हमारी जो field है, उसका signal हमारे card तक पॉसता है, मुझे उमीद है कि ये आपको काफी अच्छा लगा होगा, कि किस तरीके से supply घूंग के आती है, मैं एक बार फिर से बताऊंगा, क्योंकि थोड़ा सा जो है ना, समझने में हो सकता है, कुछ दिक्कात आ गई हो, तो simple क्या होता है, contact बना, यहां समने 24 वर्ड दी, contact से वो 24 वर्ड होम के रिले पे आएगी, रिले एनरजाईज होगी, रिले एनरजाईज होगी, तो जो हमारा contact है, एनो वाला, वो NC बन जाएगा, और वो NC के supply हमारे card पर पहुँच जाएगी, और card हमारा समझ जाएगा, कि वो चीज यह इसलिए करते हैं, क्योंकि protection के purpose से, देखिए, दोस्तो field से कुछ भी आ सकता है, माल लीजे, 24 वर्ड तो आई रहा है, सपोस करिए, कोई भी linkage हो गया, कहीं से इसी supply है या या high voltages आ गया, तो वो कौन प्रोटेट करेगा, वो relay प्रोटेट करेगी, relay हमारी क्या कर जाएगी, relay हमारी खराब हो जाएगी, हमारे field को हमारे DCS से isolate कर देगी, तो यह एक protection का भी काम कर रहा है, तो यह एक best तरीका है DI का, कहीं कहीं आपको ऐसा DCS मिलेगा, वहाँ पे 24 वोल्ड का जो contact है, वो directly हमारे card से connect है, तो वो जो isolation आपको यहाँ relay की form में मिल ला है, वो आपको हो सकता card में भी हो, वैसे तो card protection होती है, लेकिन अगर आप relay से protection extra दे देंगे, तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा, तो मुझे उमीद है दोस्तों आपको यह समझ में आयोगा, इसके बाद मैं एक वीडियो लेके आऊँगा, उसमें आपको डियाई के wet contact की wiring बताऊँगा, यह डियाई के dry contact थे दोस्तों, dry मतलब जहाँ पर AC supply नहीं है, wet contact बहुत है, जहाँ पर AC supply को हम flow करवाते हैं, इसके बाद मैं आपको डियो की wiring भी बताऊँगा, कि डियो की wiring कैसे करी जाती है, तो हमारी आने वाली इस wiring की स्रीज को देखना ना भूले, रोज हम वीडियो लेके आएंगे, आप हमारी इस वीडियो को अच्छा लगे, तो दोस्तों और लोंग साथ इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू,